चलिए एक प्रश्न करके देखते हैं। क्या बिंदु तीन कोमा दो, माइनस दो कोमा माइनस तीन और दो कोमा तीन कोई त्रिकोण बनाते हैं? यदि हाँ, तो यह त्रिकोण किस प्रकार का त्रिकोण होगा? निम्न बिंदु त्रिकोण बनाएंगे या नहीं, कैसे पता करेंगे? इसके लिए हम इन बिंदुओं को XY तल में चिन्हित करके देखते हैं। बिंदु तीन कोमा दो अर्थात भुज तीन और कोटि दो, बिंदु माइनस दो कोमा माइनस तीन अर्थात भुज माइनस दो और कोटि माइनस तीन, बिंदु दो कोमा तीन अर्थात भुज दो और कोटि तीन। तीनों बिंदुओं को आपस में मिलाने पर हम देख सकते हैं कि यह एक त्रिभुज बन रहा है। लेकिन सवाल यह है कि कौन सा? इसका पता करने के लिए सबसे पहले हमें त्रिभुज की तीनों भुजाओं की लंबाई पता करनी पड़ेगी। मान लीजिए P तीन कोमा दो, Q माइनस दो कोमा माइनस तीन और R दो कोमा तीन दिए गए बिंदु है, तो दूरी सूत्र का प्रयोग करने पर हमें प्राप्त होगा PQ बराबर वर्गमूल माइनस दो माइनस तीन का वर्ग प्लस माइनस तीन माइनस दो का वर्ग, यानी वर्गमूल पच्चीस प्लस पच्चीस, तो हमें प्राप्त होगा PQ बराबर वर्गमूल पचास। उसी प्रकार QR बराबर वर्गमूल दो प्लस दो का वर्ग प्लस तीन प्लस तीन का वर्ग, यानी वर्गमूल सोलह प्लस छत्तीस, तो हमें प्राप्त हुआ QR बराबर वर्गमूल बावन। उसी प्रकार PR बराबर वर्गमूल दो माइनस तीन का वर्ग प्लस तीन माइनस दो का वर्ग, तो हमें प्राप्त हुआ PR बराबर वर्गमूल एक प्लस एक यानी वर्गमूल दो। त्रिभुज का एक गुण है कि त्रिभुज की किन्हीं भी दो भुजाओं का जोड़ तीसरी भुजा से अधिक होता है। इससे भी हम त्रिभुज की पहचान कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर PQ plus QR PR से ज़्यादा है, QR plus PR PQ से ज़्यादा है और PQ plus PR QR से ज़्यादा है। यह सिद्ध करता है कि बिंदु P, Q और R एक त्रिभुज बनाते हैं। यदि हम त्रिभुज की भुजाओं की लंबाई को ध्यान से देखें तो क्या इनमें आपस में कोई संबंध स्थापित हो सकता है?
जैसा कि हमें प्राप्त हुआ PQ बराबर वर्गमूल पचास है, QR बराबर वर्गमूल बावन और PR बराबर वर्गमूल दो है। इन सभी का वर्ग लेने पर हमें प्राप्त होगा PQ का वर्ग बराबर पचास, QR का वर्ग बराबर बावन और PR का वर्ग बराबर दो। यहाँ पर PQ का वर्ग प्लस PR का वर्ग बराबर पचास प्लस दो बराबर बावन है और हमने पता किया था QR का वर्ग बराबर बावन है। यहाँ पर PQ का वर्ग प्लस PR का वर्ग बराबर QR के वर्ग के बराबर है। ये पाइथागोरस प्रमेय का सिद्धांत है जो कि समकोण त्रिभुज पर आधारित है। इससे ये पता चलता है कि त्रिभुज PQR एक समकोण त्रिभुज है। चलिए एक और प्रश्न करते हैं। X अक्ष पर एक ऐसा बिंदु ज्ञात कीजिए जो कि दो कोमा माइनस पाँच और दो कोमा नौ बिंदुओं से समान दूरी पर स्थित हो। इसका हल देखने से पूर्व ध्यान दीजिए, बिंदु ज्ञात करने से तात्पर्य है कि हमें बिंदु के निर्देशांक ज्ञात करने हैं और x अक्ष पर बिंदु होने से तात्पर्य है कि उसकी कोटि शून्य है, अर्थात बिंदु के निर्देशांक इस प्रकार होंगे x, शून्य। मान लेते हैं कि बिंदु P x, शून्य दिए गए बिंदुओं A दो कोमा माइनस पाँच तथा B माइनस दो कोमा नौ से समदूर है, अर्थात PA बराबर PB होगा। दूरी सूत्र का इस्तेमाल करते हुए सबसे पहले PA का मान ज्ञात करते हैं। तो PA बराबर होगा वर्गमूल दो माइनस एक्स का वर्ग प्लस माइनस पाँच माइनस शून्य का वर्ग, यानी PA बराबर वर्गमूल चार प्लस एक्स वर्ग माइनस चार एक्स प्लस पच्चीस। इसी तरह PB का मान ज्ञात करेंगे तो PB बराबर होगा वर्गमूल माइनस दो माइनस एक्स का वर्ग प्लस नौ माइनस शून्य का वर्ग, यानी कि PB बराबर वर्गमूल चार प्लस एक्स वर्ग प्लस चार एक्स प्लस इक्यासी। अब हम कह सकते हैं PA बराबर PB, यानी कि वर्गमूल चार plus x square minus four x plus पच्चीस बराबर वर्गमूल चार plus x square plus four x plus इक्यासी, यानी x बराबर माइनस सात, अर्थात बिंदु के निर्देशांक होंगे माइनस सात। अब आपके लिए कुछ प्रश्न अपने आप हल करने के लिए, कृपया आप इन्हें अपनी कॉपी में लिख लें।